हेलो एबरिवन वेलकम बैक माई चैनल और आज मैं आपके साथ एक हेर जेल की रेस्पी शेयर करने जारी हूँ बहुत ही अच्छा ये जेल है रेडिमेंट से भी काफी अच्छा काम करेगा आपके बालों को अच्छे से स्पा करेगा बालों को काला करेगा साथ में सॉफ्ट और मुलायम तो बहुत ज्यादा ही बना देगा इसको अपने हफते में दो बार कम से कम यूज़ करना है बिना सर में तेल लगे हुए तो चली स्टार्ट करते वीडियो एक बाल के अंदर मैंने लिए हैं दो चमच मेति दाना और दो चमच ही कलोंजी लूँगी आप किसी भ और अलसी में से ही सबसे ज्यादा जैल निकलता है तो इसको मैंने ओवरनाइट के लिए भीगने के लिए रख दिया था तो यह देखिया हलका हलका फूल चुका अब इसको एक घंटा में और रखोंगी और एक घंटे के लिए दो चमच चावल भीगो के रख दूंगी पानी डालूंगी, पहले मैंने दो गलास पानी डाला था भीगोने के लिए और अब मैं इसके अंदर कम से कम डेर से दो गलास पानी ओट डालूंगी और इसे गयस गेस पे अइक ऐक तार की तब तक के लिए आप जब उबाला आ जाए ग्यास को करोगे low to medium flame पे और उसके बाद इसे चला चला के थोड़ी थोड़ी देर में ताकि इसकी जो हमने समान डाला है वो इस टाइप का ना हो जाए कि चिपकना शुरू हो जाए या पतीले के साथ लगना शुरू हो जाए इसलिए हमें बार-बार हिलाना है तो यह देखे इसकी एक तार की चाशनी टाइप की बनना शुरू होगी है आपने बहुत जादी गाड़ी नहीं करनी है नहीं तो चानना बहुत मुश्किल हो जाएगा यह बात में जब ठंडा होगा तो अपने आप ही बहुत अच्छा गाड़ा जेल बन जाएगा जब आप इसे गरम गर आप चाहे तो रेडिमेंट जेल का यूज भी कर सकते हूं और कोशिच करना कि अगर आपको ताजे पत्ते मिल जाए तो वह ज्यादा अच्छा है और इसको मिक्सी के अंदर अच्छे से पीस दोंगी एक दम यह लिक्विट फॉर्म में हो जाएगा और इसको जब आप अच दम बीच में इतने अच्छे से मिक्स हो जाए कि अलग से डला हुआ आपका अलेविरा पता भी ना लगे जब यह हलकाल का गरम रहेगा आपने तभी मिक्स करना है तो चलिए इसे में रख देती हूं थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए फिर इसे करती हूं अपने बालों में अपलाई तो यह देखिए यह कुछ इस तरीके का है और अभी जब आप इसे फ्रिज में रख दो के तो और गाड़ा हो जाएगा तो आप जिस तरीके से अपने बालों में तेल लगाते हो उसी तरीके से आपने लगाना है या किसी तरीके से आपने लगाने तो आपके बाल है उसमें भी लगाना है मैं पूरे सिर में लगाऊंगी और अच्छे से लगा लेना है क्योंकि यह घर का बना है ज्यादा महेंगा नहीं पड़ता है तो इसी तरीके से देखे सारे बालो में लगाने के बाद आम में एक जुड़ा बना लूँगी इसका और ब लगाने के बाद मैंने रखा था दो से डाइगंटे सम्तिंग रखा था और साथी साथ काम कर दी तो पता भी नहीं लगा दो डाइगंटे बीद के थे और प्लेन सिंपल पानी से ही दोया है आप चाहो तो जब यह जैल लगा रहे हो तो गीला टौबल करके अपने सर पे काहनी से दोया है इस पोई शैन् twor नहीं किया है को या कंपडि Philadelphia और आप इसका रिजम आथे बहुत ही ज्यादा लगा सकते हो इससे भी काफी स्मूथ हो जाते हैं और मैं इसको फर्स टाइम पहले यूज कर चुकी हूं इसका रिजर्ट अच्छा आया है इसके बाद में वीडियो बना रही हूं यह मुझे किसी और ने बताया था इसकी जितनी भी इंग्रीडेंस है में फ्रेंड ने बताय अच्छा था उसका रिस्पॉंस अच्छा था बट मैंने अपने उपपर ट्राइब के बाद ही आपको बताना सही समझाये तो मुझे काफी अच्छा लगा है तो इसको एक बार जरू ट्राइब करना जो बाल सफेद हो रहे होंगे वह भी धीरे-धीरे काले होंगे सबसे ब imasher निर्टे दाना होगे वह बालो को स्मूधनिस करने में बालो को जड़े मजबूत करने के ही काम आते हैं तो जब इसके अंतर से जैल निकलता है यह चाह पाल नकलता है चाहल जब हम डालते तो वह बहुत अक्छा कंडीशनर का काम करता है ऐसा कूछ नहीं करें आपके बा जरूर करना थोड़ी सी मैनज जरूर है और किसी तरीकी के कोई प्रॉब्लम हो कोई कमेंट्स करना है आपने तो कमेंट्स बॉक्स में आप आके पूछ सकते हो तो मिलूंगी किसी नेक्स्ट व्लोग के साथ तब तक के लिए टेक केर बाए बाए